प्राप्ति की कवदेशय नहीं और शिस साखा की भूख है चल्य बुणान की भूख है वो अन्त में उसकी वाद रूती होगी जैसे बन में आग लाग जया जड़े पाच्छा है रूख टूंड खड़े रहा करें ऐसी सथिति हो जाएगी उन लोगों की लाश्ट में प्रूब्य शिस साखा संसार गती सेवक पर तैक्स काले बैरा गीचावे मरीता को मूलन ढाले अब क्या बताते है tomorrow's सिस साखा संसार गती है और सेवक परतैक्स काले अभी आपको बता है कि एक चेले ना अपना गुरू मार दिया 75 जार रुपिया पर उसके तो कहते हैं ऐसे जो विक्ति बकवाद करते हैं प्रमातमा से विमुक है नाम उनके पास है नहीं डौंग संतका कर लिया किता है बैठके जाका डेरे में तो वो सेवक तो उसके काल है परतेक्स काल है और वो गुरू बन गया जिसके पास सितारत ग्यान बगती और नाम नहीं है वो संसार गतीम ही है पर नातमों आप जी का सोब आगया है कि आप को ग्यान सुन रहा है आप कोई किसी भी मादम से सुन रहा है कोई पूस्तक भी पढ़ रहा है कोई सीडी भी देख रहा है या परतेक साकर यहां ग्यान सुन रहा है और अर्बों खर्बों मनुसें सारा दिन डले डोरे हैं एक पेट के लिए धके खाते फिरते हैं सो जूठ बोलते हैं नेरे कोड एकठा कर रहे हैं अपने पापकर्मों को फोड रहे हैं जनम को फोड रहे हैं पापकर्म ढो रहे हैं और आप जी को ये ग्यान हो गया आपके इंदर कितनी उमंग दीभगवान ने आप काम भी छोड़ कर आते हो पन्यात्माओं कोई भी कारिये है करने से होता है जैसे हम बच्चों को पढ़ाते हैं बारा, तेरा, चौदा वरस जितना भी उसक्ष्या ग्रहन करना चाहता है उसको हम कती फरी छोड देते हैं और अन्य परिवार से अधिक उसके खाने की ड्रेस की अधिक ख्यास रखते हैं, ध्यान देते हैं और बारा, तेरा, सोला और फिर ट्रेनिंग करेंगे बीस वरस तक पत्चिस वरस तक उस बच्चे से हम कोई कारिये नहीं लेते और पैसा भी बाड़ की तरह फूखते हैं किस अधिसे से की बच्चा बड़ा हो करके अपने पैरों पर खड़ा हो जागा पत्चिस बीस वरस के बाद वो लड़का या लड़की दो रोटी के ब्योंत उसका होगा अब हम क्या करते हैं ज़्यादा अच्छी सिक्षा इंजिनियर डॉक्टर या कोई I.E.S. I.P.S. बना देते हैं किस अधिसे से कि ये गणे दन कठा करेंगे अपड़ी कोई ठी बनावेंगे ये टी टी करते कार मसा लेंगे ये उसका दुस्मन होगा अखर में क्योंकि उसमें मान बढ़ाई आ जाएगी माया की हवस बढ़ती चली जाएगी और होगा वही जो उसके भागे में है पहले पूरब निर्धारित है वही बच्चे इन पोस्ट को प्राप्त होते हैं ना था सभी ये उद्यसे से पढ़ते और पढ़ाते हैं तो हम प्रमात्मा के विद्धान को भूल गए तो इस सारे दोस्ट को समात करने के लिए आमने परमिश्वर कबीर जी के इस अध्यात्म ग्यान की आती हो सकता है इस अध्यात्म ग्यान के सुनने के बाद फिर परमात्मा की तरफरूची भी बढ़ेगी और स्यानती भी होगी तो इसके लिए अब जादा से जादा समय बगवान के लिए निकालो जो इस ग्यान को समझ चुके हैं वो तो अपना सिर पैपैर रख लिए उन्होंने तरदास देख रहा है सत्संग में भी आते हैं, सेवा भी करते हैं, बाकी समय में भी आते हैं और फिर यह जी वो नियम में रह रहे हैं, तो देखना उनकी क्या मौज करेगा परमात्मा यहां भी सुख देगा, और यहां से जब जाएंगे, विमान में बैठ कर जाएंगे आए हैं सो जाएंगे यह राजा रंग फकीरे एक तो सिंगासन चड के जा, एक बंधे जा तो जजीरे मरना सभी ने है, यहां साथ सुरीर सब छोड़ कर जाएंगे लेकिन जाने जाने में बहुत अंतर होगा एक तो परमात्मा आकर लेकर जाएगा, इस दास के रूप में काओ, बैठो बैठो यह जा रहा है और तुरंत आप जी उसमें चड जाओगा, आपको पता भी नहीं लगेगा मारी मर्त्यू हुई है, यहां कहीं सत्संग सुनने जा रहे हैं गुरू जी के साथ और जो बगती नहीं करते हैं, उनके अंत सम्में ऐसी ब्रयानमाटी होगी तुर्टी पे साब निकल जाएगा, आप देखने नहीं कभी ऐसा कोई व्यक्ति मर्त्यू होता थे, किसी भी बड़ी पोस्ट पर हो, उसका देखना कितना बड़ा धनी हो जिसके पास यह सत्वक्ति नहीं है, उसकी मर्त्यू देखना, इसको नुआते किसलिए हैं इसलिए सनान कराते हैं, उसका बुरा लोया पावा, ठटी बाए, निकटी कपड़यां के बाँ, लाड़ पड़ जाए, तो फिर उसको नुआवाँ जब वो कती फूक्ण की तैरी हो ली, कहने का भाव यह है कि जो वो तो क्यों डृते हैं, क्योंकि यम के दूट इतनी भें इंकरा करती दिखाते हैं, उसको सिरी छुड़वाने के लिए ना फिर सिद्धे बाले ठोका अंदर से, वो भेवीत हो करके उस चट्टी पिशाब निकल जाता है, जब वो डृता हुआ उस सिरी को छोड़कर भागने की चेश्टा करता है, फिर उसकी बाद जो पकड़ ले सकते हैं, एक भक्त बता रहा था जी मैं सोपने में मर गया, यम के दूट आए, मुझे लेकर चले, मैं बोला रख की चाले वाई, बिला चाल सत्संगों चलाएंगे, मैं उनके साथ हो लिया, आगए जाकर वो कहन लगे कहां ले जा रहे हो, मुझे सत्संगता नहीं है, ये स मारा के मेल भाई, हम तो कबीर जी के सिस हैं, कबीर जी के उपास से कहा है, हमारा कबीर इस्ट है, हमारे गुरू जी ये हैं, और मारा थरा कोई मेलनी, दर्मराज काम नहीं जाए करते हैं, भाग यहां से, उनके लड़ाई होगी शुरू, एक तो लड़ेंगार, एक बाज क है उस दर्मराज के पास गया करने गया जी एक नू कहा है वह अम्दक कबीर जी के पूजारी है और उनके सिस्थ है ऐसे ऐसे अर महारा तुम्हारा कोई मेल नहीं हो तो गुट्टों गुट्टा हो रहा है हमारे साथ से दर्मराज में बला रहा है छोड़ दियो वाई क्यो मन सुख रहा मेरा और सारा काप्पू पसीने छूट रहे एक दम उठ्टा करते कम से गम दो तीन गिलासता पाइनी पूए जब सान्त हुआ फिर मेरा जचीर मत मर गया था सच मोचे और वो ग्यान काम आ गया कि हम परमात्मा के बच्चे हैं महारा तेरा कोई मेल नहीं परमात् सत्गुर सर्ण में आकर धर्मराज डर कैसा इन काल के दूता जक रहे कि हैं बो सत्गुर दे परम पिता परमात्मा पूर्ण बिरम सारी शिरिष्टी के रचनार कुल मालिक कबीर देव जी कबीर साहिब जी की असीम के रपा से आप जी को ये सत्संग सुनने को पराप्त हु वो पुन्यात्मा है जो सत्संग सुन रहे हैं आज के कली युग में किसी भी विक्ती को फुर्सत नहीं है किसी भी विक्ती के पास टाइम नहीं है ऐसे समय में आप जी के पास टाइम है प्रमात्मा ने आप पे रज़ा की है इस काल के जाल को आपके हर्दे में उतार दिया आप सम्हण चुके हो लेकिन आप जी के पूरव जनम के संसकार आप जी के पूरव जनम के जो पाप हैं जनम जनमांत्र की वो अच्ट्यधिक हैं कम नहीं है और आप जी के पास बगती सक्ती पुन्य ये कल युग में पहुंच जाने के कारण बिलकुल अक्सीन हो चुके हैं क्योंकि सतियोग त्रेता दुआपर में ये पुन्यात्माएं अपने पुन्यों को समाप्ट कर देती हैं उन तिन्नों युगों के अंदर प्राणी जादा दुखी नहीं होते हैं सतियों के अंदर लाख वर्स की आयू होती है मानों की अब विचार करो पुन्यात्माओं वो लाख वर्स का जीवन भी हम सभी ने जीया है मनुस जीवन और वो समय जो स्रीर सवस्थ सांत मन राद्विस बहुत ही कम सतियोग में तो उस समय भी हम रहे सतियों के अंदर एक विसेष्टा बताई है कि पत्नी से पहले पती की मरत्यू नहीं होती पिता से पहले पूत्र की मरत्यू नहीं होती और भी सारीरी कष्ट मानसिक प्रिसानिया नाम मात्र होती है एक लाख वर्स का जीवन मनुस का अब तो हम 60-75 तक पहुँच जाते हैं तो सुकर मनाते हैं और इतने कष्ट सरीर मा आ जाते हैं इतने प्रकार की व्याधाएं सरीर को घेर लेती हैं इस कर्यूग में तो अब तो हम ये सोचते हैं प्रमात्मा मर्चूत हो जा पर ठीक ठाक हो जा पहले तो हम जब तक यूआ होते हैं पचास साल तक रहते हैं तो न्यों सोचाएं बहुमरा नहीं अर्णियूमन माहो कभी नहीं मरेंगे और जब ये सत्र पार कर जाता है ये प्राणी कल्यूग में फिर ता इसको कभी गोड़्या मदर्द कजे शर बढ़का कजे कभी दाथ कंडम हो जाते हैं कभी कोई और बिमारी कजे गोड़्ये ना उठ चाला है कई परकार की व्याद आएंगे एरलेती आँखों से दीख है नहीं शरीर अस्ती पिंदर मातर रह जाता है फिर पता जलता है कि वो विक्ती ऐसी बिमारी से गरस्त है वर दवस्ता में भूगत रहा है किसी की कथा सुनते हैं कि वो इतने दिन तक भूगत कर तडफ कर हाहा कार मचा के मरतू को पराप्त हुआ तो आज कल्यूक में फिर हम ये सोचते हैं परमात्मा ठीक ठाक मर जावा है मरने की कोई अबजक्शन नहीं रहता है बहुत ही कम ये आसा तो होती है कि अभी ना मरे अभी साथ और भी जीवन हो लेकिन ज्यादातर ये समस्वे आ जाती है परमात्मा ठीक ठाक जीवन ये खिर सांस पूरे हो जाऊ मरा समय पूरा हो और जब हम सत्युग में थे सत्युग में तो आखरी सांस तक भी जीव बहुत ही सवस्थ रहता है बहुत आसानी से स्री छोड़ जाता है पिछले पॉर्ण ने इतने अच्छे होते हैं जैसे आप जीने एकाद प्राणी यहां भी देख्या होगा कि ना वो बगती करता होता है ना कोई धरमपुन करता होता है और मर्तु पता साथ साथ पैंशट साल की उमर में ऐसे हो जाती है कि स्यामनस होया था सुवेर अमर्या पाया बहुत आसानी से कोई तकलीफ नहीं कोई कश्ट नहीं कोई रोग नहीं था तो मर्तु को प्राप्त हुआ उसको कोई दुख्य नहीं आया क्योंकि उसके पिछले पन थे लेकिन वो सारे फिनस्क हो गए खतम हो गए अगले जनम में वो किसी पसू जो नहीं में जाओगा फिर चैन का काम में कोई नहीं नरे कश्ट पर कश्ट आएंगे तो कहने का भाव यह है कि हम लाख वरस जीवन भी जी कर जिए कर अम इस संसार में मानो रूप में रहे हैं फिर त्रेता के अंदर दस हजार वरस तक जो है जीवन रहता है और तरेता में हजार वरस तक स्टार्ट जाएंसे होता हजार पस तक और एंड होता है वहां दो से तिन सो दो सो तक जीवन रह जाता है दौआपर का कलियुग दो सो सवा दो सो तिन सो से सुरू होता है और अन्त उसका पंदरा बीस वरस पर समाफ़त हो जाता है कलियुग में बीस वरस की आयू रह जाएगी मनुस्की गोहर कलियोग, लाश्ट एंड आफदा कलियोग और पांस वरस की लड़की के बाल को उन लाएक जाएंगे बत्चे होंगे और पंद्रा वरस की आईउ में सभी मर्टू को प्राप्त लगबग मर्टू को प्राप्त हो जाएंगे जैसे आज कल 75 वरस 80 वरस मुस्किल से जीव मनुस जीता है 200, 200, 300 से शरू होता है और अन्त उसका पंद्रा बीस वरस पर समाफ़त हो जाता है कलियोग में बीस वरस की आईउ रह जाएगी मनुस की गोहर कलियोग, लाश्ट एंड आफदा कलियोग और पंद्रा वरस की लड़की के बाल को उन लाएग जाएगी बत्चे होंगे और पंद्रा वरस की आईउ में सभी मर्टू को पराप्त लगबग मर्टू को पराप्त हो जाएगी जैसे आज कल 75 वरस 80 वरस मुस्किल से जीव मनुस जीता है तो उस में ऐसा होगा कि 20 वरस की उमर होगी और 15 वरस की उमर में तकरीबग मर्टू को पराप्त हो लिया करेंगे तो 15 वरस में युवा भी ओलेंगे, संतान भी ओलेंगे और मर्ब भी लेंगे तो वो 15, 20 वरस भी गणे दिख्या करेंगे कि अब हम सोट रह सोवरस्ट